किताब विपर्न की रीततों साचदा मार्ग पाग दूजा, लेखक सरदार गुर्बक सिंग काड़ा अफगाना, शेमे कांड़ दूजा पाग मूल मंतर, वाहिगुर जी का खाल सा, वाहिगुर जी की फते पंथक रहत मरजादा विच, जेमे सेखदी तारीफ, सेखदी रैनी, शक्षी रैनी, नाम बाणी दा अबे आस, नेतनेमदियां बाणियां दे नाम आद लिखे हन, इसे तरह उचेचे ताउरते, ना गुर्मंतर, अते ना ही मूल मंतर लिखिया मिलदा है अमर्त संसकार लिखतेयां खरड़े दे, पंजी सफे ते, नन्ये पैरे वेच यों लिखिया होया है उपरंत पंजे पैरे राड़के, एको अवाजनाड अमर्त शक्न वाड़यानू, वाईगुरुदा नाम दास के, मूल मंतर सुनोण, ते उना पासों एसदा रटन करोण एक उंकार सत नाम, करता पुर्ख, निर्पव, निर्वैर, अकाल मूरत, अजुनी सैपहं, गुर परसाद, अंकत है वाईगुर दास ने मूल मंतर दा वेर्वा नखेड के किते नहीं देता वाईगुरु गुर मंतर होन दा संकेत जरूर देता है वाईगुरु गुर मंतर है, जप हो मैं कोई, आप गवाए आप है, गुण गुणी परोई गुर्मत मारतांड पुस्तक वेच, गुर दीखिया, गुर मंतर, मूल मंतर से लेख दे हेठा, यों लिखिया है अमर्त आदक संसकारांविडे, जो गुर मंतर अते मूल मंतर दा उपदेश देता जान्दा है, उस दा नाओ गुर दीखिया है एक उउंकार, सत नाम, करतापुर्ग, निर्पव, निर्वैर, अकाल मूरत, अजुनी से पहंग, गुर परसाद, मूल मंतर है महान कोश दे, नो सो अकानमे सफे दे मूल मंतर, सारे मंतरां दी जड उउंकार नमबर दो, सिख मत उनसार, एक उउंकारतों, गुर परसाद, मूल मंतर हर नाम रसायन, कहो नानक पूरा पाया, पन्ना एक हजार चाड़ी लिखिया है देरेदार सादा, संता, महापुर खान, गुरु अर्जम पाच्छा जीदा लिखन टांग मनजूर नहीं सी इस कार्म उनाने मूल मंतर, एक उउंकारतों, गुर परसाद तक, जो सिरीव गुरु गरंस है, बिच तेती बार लिखिया है तो अगे नानक होसी भी साचताई लिखना अते परचारना अरंब कीता होया है 1978 तों पिंडरावाडे टकसाली डेरेदा असर रसूख सिखरां ते जाटिकिया है लग पग सारे तर्म कारजाविच उना दी सिखिया नुहीं पूर्ण गुर्मत समझया जान लाग पया संत ग्यानी गुर्बचन सिंग दी खालसा पिंडरावाडे यां दी लिखी अते संत ग्यानी मोहन सिंग दी पिंडरावाडे वल्लों परकाश्ट कीती गुरमत रहत मरज़ादा कोस्त के वेच मूल मंतर गुर मंतर अथवा महा मंतर आदा ग्यान जिस टांगनाड दिता गया है, कोस्तों मंतर शवद, बिपर्न की रीतवाला कर्मकांडी टांगनाड पढ़िया जानवाला उचेचे फाल्देनवाला करामाती मंतर बंट चुका नजरी आउदा है उस पुस्तक विचले मंतरां बारे विस्तार सहत विचार कर लेनी लाहे बंदी रहेगी पुस्तक दे 121 सफे ते लिखिया है कि गुरु नानक सहीब जी ने आपने व्यास हमें बटारे विखे आगदे दुवारे फेरे लेन तो ना कर दिती सी अते एक ओ अंकारतों गुर पर साथ आई बाणी लेके इह दे चो गिरदे फेरे लेसन अते इस बाणी नो लिखारी संत जी ने महा मंतर नाम दिता है फिर आपने आपनो विद्या मारतंड सूर्ज लिखन वारे संत जी ने ओसे पुस्तक दे दो सो पंजी सफेते लिखिया है के सुल्तान पूर लो दीतों वेई नदी दे रस्ते जाद गुरु नानक दी साच खंड पुझे अते अकाल पुरुखनों आपना गुरु तार के गुरु बाडे बने ता अकाल पुरुखने गुरु ओके नमे बने आपने चेले सिरी गुरु नानक सहीब जीनों जेड़ा उपदेश दिता ओ एक ओ अंकारतों गुर पर साथ तक महा मंतर ही सी अगे संत जी यों लिख दे हम पर गुरु नानक सहीब जीने जाप, आद साच, जुगाद साच, है भी साच, नानक होसी भी साच उचारिया ता अकाल पुरु ने हुक्म कीता कि जो एसनल मिला के सिमर्न करेगा उसनु सब पदार्थ मिलनगे ते मुक्त हो जाएगा सारे कार जरास होनगे इस सारे दा नाम मूल मंतर है अते फिर साच गुरा ने अकाल पुर्ख दे सनमुख सारा जबजी सहब उचारिया आसा गुजरी राग दी चालवे चर इस दा नाम माडा मंतर है इस पश्ट नी कीता होया के जबजी सहब दा नाम माडा मंतर संत जी ने आप ही राख लिया के जां ये भी अकाल पुर्ख नहीं दिता सी एक कुछ पढ़ के हरानी हुंदी है के नंबर एक सिरिमान पंथरतन विद्या मार्तंड संत ग्यानी गुर्बचन सिंग खालसा पिंडरावाडे टकसाली विद्याले दे संचालक जी ने जेस महामंतर बाणी नू लेखके उस दवाले फेरे लेंदे गुरु नानक सैब जी नू दरसाद ता सी फिर करीब दास साल उपरंत ओही महामंतर अकाल पुर्ख जी अपने डैवी चेले गुरु नानक जी नू गुरु देख्या देन लई वर्त दे दरसाण विच संत जीदा की मंतब है कि अकाल पुर्ख जी ने साथ गुरांदी ही उचारी बाणी चुरा के बुता सार ले असी कि अकाल पुर्ख जी आप कोई होर देख्या देनी जान दे ही सान एक पासे तां एक एहा जारिया है के गुर मंतर गुप तुन्दा है पर अकाल पुरुख जी ने एस दात के समझबूरी कार्ण तोड़ दिता सी उनने तां गुर दीख्या ओही दे दिती जड़ी उसे चेले ने करीब दास साल पहला लिख दिती सी नमबर तिन की गुरु नानक सहिव जी पहला करीब तीस साल ने गुरे ही रह सन की गुरदेव जी पदाईशी गुरु नहीं सन की ओत तुरों गुरु था पे जान उपरण थी जगत विच्च नहीं सन आए नमबर चार होर विदवाना ने लिखिया है के जब जी सैब दी रचना करतार पुर विखे होई सी संत पिंडरावाले ने के इस अदारते लिखिया है के गुरु नानक सैब जी ने जब जी सैब दी रचना साच खांड विच करके अकाल पुर्ख जी नू सुनाई सी, अथे अकाल पुर्ख जी ने एस रचना नू माडा मंतर दा नाम दिता सी नोट, इस बंद विच जेडी चिठी संत मुहुन सेंग जी पिंडरा वालया नू अथे संत ठाकर सेंग महते वालया नू लिखी सी वो पुस्तक मास मास कर मूर्ख चगडे विच शब चुकी है संता दा फुर्मान है कि अकाल पुर्ख जी ने ए वर्दिता सी कि जेडा प्राणी मूर्मंतर दा सिमर्न करेगा उसनु सारे पदार्थ मिल जानगे अते सारे कार्ज रास आ जानगे अते उ मुगत भी हो जावेगा फिर की पिंडरावाले संता नू पर मातमा दे एस बच्चन ते पर उसा नहीं सी जो उनाने मूर्मंतर दा सिमर्न करके नानरंकारियां वरुद केसी ही जितिया अते नाहीं खालस्तान बनवा लिया जांकी सिख पंथनों बेपर्न की रीत नार जोड के गुर्देव जी दिया नजरां विच पूरी तरह बेपर्तीता बना देन लई इस सारा कुछ मान करती ही लिख दिता सी दोसो पंजी सफेते लिखे वेई नदी वाड़े साकेतों सिर्फ ती सफे ही अगे दोसो शपंजा सफेते संत जी ने गुर्मंतर अते मूर मंतर बारे विचार सरलेख हेट उचेचा लेख लिखिया है उस वेच संत जी ने किसे संत रेण आद वैरागी सादुआ दे सिर्फ गुर्मंतर अते मारा मंतर केड़ा है किर्पा करके दसो जी ता सुनके सिर्फ गुर्मंतर वहिग्रु है अते मूर मंतर साथ गुर्मंतर नानक जी ने एक उंकार साथ नाम करता पुर्ख निर्पा उनरवेर अकाल मूरत अजुनी से पहंगुर परसाद जाप आद साच जुगाद साच है भी साच नानक होसी भी साच बख्षया है अते मारा मंतर साथ गुर्मंतर अजे पुछया ने पुछ के दसांगे उसे विड़े दूजे पाच्छा जी ने आके साथ गुर्मंहारा साथ जी तो पुछया हे महारा साथ जी जो वैरागियां दी जमात आई है वो पोश्च देहान के आफ जीदा माडा मंतर केड़ा है ताँ सुनके साथ गुरू महाराजी ने सिरी जबजी सहीब जीदियां सारियां पौडियां ते सलोक उचारन कीता अते आग्या करके सिरी गुरू अंगस सहीब तो सारियां पौडियां तर्तीव वार लिखवाईयां ते दसिया के ए सिरी जबजी सहीब बाणी साड़ा माडा मंतर है महापुरुखा दे इना बचनातों पैदा होए हे एठ लिखे शंकियां दी नविर्ती की कदे संत मुहुन सिंग जी पिंडरावाडे कारदेन दी खेचल कार सकन गे नंबर एक एक था संता ने लिखिया है के जब जी सहीब साच खांड विखे उचारया सी अते इसनू माडा मंतर दा नाम साच खांड वेची ही मिल गया सी फिर करतार पौर सहीब विखे जाद गुरु नानंग सहीब जी ने सिरी लेना जीनू आपनी मेहर नाळ लेना जीतों गुरु अंगा जी बनाया सी तां भरकतां दा पंडारा सौंपन लगया नेत स्वेरे पड़ी जान वाली पावन बाणी सिरी जवजी सहीब दे ग्यान दी बक्षिश करनी केमे पूल सकदे सन संत जी दी केडी साखी सची है वेई न दी वाली के जां करतार पौर वाली नमबर दो जे वैरागी सादू संत रेन आद करतार पौर आके मंतरां बारे पोछना कर दे तां कि जब जी सैब दी रचना नहीं सिखीती जानी कि इस महान बानी दे परगट होन दा अथवा तुरों आउन दा कार्न वैरागी सादू संतरेन जी हन नमबर तेन वैरागी सादू आदी अजही मांग साब्द कर दी है कि ये साच नहीं है कि देरेदार संत महा पुर्खा ने बिपरीती नाढ बले संसकारांदी परेर नहेंड़ी करामाती शकतियाओ वाले मंतर शवधनू गुर्मत नाल जोड़या है नमबर चार मनोखनू कर्म जोगी संत सूर्मा बढ़ोन आए गुरु नानक सहीब जी नेवी ब्रामन वांग किसे खास बाणी नू अथवा किसे शवदनू मंतर दा नाम देता है एग अल केस दलीर नल साच मान लई जावे इस दूशन दी मैल तो अणवास्ते परमा दा रणा पौन दा अपराद कीता है इस शंके दा ठीक अते प्रोस्य जोग निरना कर सकान लई साधे कोल केवल अते केवल सिरी गुरु गरंशैव जी दा ही पावन सुरूप है सिर्फ गुरबानी बारे ही जिकीन नाड किया जा सकदा है के ए दुश्मना दी शेड शाड तो पूरन तोर ते बची होई है बाकी पावे पाई गुरदा जी दी बानी ते पावे पाई नांदलाल जी दी बानी है कोई गरंथ भी ब्रामनी पहुँचतों दूर नहीं जा सकया सुवाव जुग जुग अटाल सिरी गुरु गरान सैव जी दा हैसला सुनिगे दोख कलेश ना पाव बे आपय गुर मंतर हिर्दे होई कोट जतना कर रहे गुर भीन तर्यो ना कोई पन्ना अकवंजा अर्थ जेस मनोख दे हिर्दे विच गुरु दा उपदेश सदा वासदा है उसनों कोई दोख कलेश जान डर पो नहीं सकदा लोग करोडा होर होर जतन करके ठक जान दे हाना पर गुरु दी शरंतों बिना उनना दुखां कलेशां तों कोई मनोख पार नी लंग सकदा गुर मंतर दा अर्थ गुरु उपदेश है कोई खास अखर जां कोई खास शवद जां कोई खास बाणी नूं करामाती मंतर समझ के उस दे जावनू करामाती शक्तियानाल जोड वेना विपरवाद है अजही ब्रह्मनी मातनाल पर पूर उपदेश पिंडरावालया महपुरुखां दी पुस्तक विचों गुर्मतों अग्यान पाठकां दे मन ते थां थां ते कातक असर पार्या हुंदा है साच बिन सात संतोख ना पावे बेन गुर मुगत ना आवे जावे मूल मंतर हर नाम रसायन कहो नानक पूरा पाया पन्ना एक हजार चाड़ी अर्थ सदा थिर प्रबू दे नामतों बिना कोई मनोख दूजियां दी सेवातों संतोख दा आत्मक गुण प्रापत नहीं कर सकदा गुरु दी शरंतों बिना विकारांतों खलासी नहीं मिल दी मनोख जनम मरंदे गेड़ विच प्यारीं दा है इनानक हरीदा नाम सिमर जो सब मंतरांदा मूल है ते जो सब रसांदा सोमा है जेड़ा मनोख गुरु दी शरंपे के नाम सिमरदा है उसनू प्रबू मिल पहिंदा है सद्गुरा ने किसे बाणी नू नहीं सगों केवल प्रबू दे नाम नू ही मूल मंतर फुर्मान कीता है आव हुन महा मंतर बारे गुर्मद समझिए काजर कोठ मैं पईना कारी निर्मल बर्न बने ओरी महामंतर गुर हिर्दे बसियो अचर्ज नाम सुने ओरी पन्ना तेनसो चरासी अर्थ मेरे हिर्दे विच साथगुरुदा शव्द रूपी बड़ा बली मंतर वासरिया है मैं अचर्ज ताक्त वाले प्रबुदा नाम सुन दी हाँ इस वास्त इस कजल परी कोठी विचरें द्यावी मैं विकारां दी काल खनल काली नहीं होई मेरा साथ सुथरा रंग ही ठीके आ रहा सुनत जवत हर नाम जास ताकी दूर भलाई महा मंतर नानक कथे हर के गुण गाई पन्ना अड़ सो चौदा अर्थ हे पाई नानक एक तो वड़ा मंतर दासदा है मंतर एह है के जेडा मनोख परमात्मा दे गुण गौंदा रहींगा है परमात्मा दे नाम दी वड़ियाई सोन दियां ते जापदियां उस मनोख दी हर एक बड़ा बिवता दूर हो जान दी है उपरो का तदोहां गुर शब्दा विच असा वेख लिया है के सत्गुरा ने किसे बाणी नू नहीं सगों केवल परमात्मा दे नाम नू ही महा मंतर फुर्मान कीता है सिरीगुरु ग्रांसैब जी दी बाणी वेच अजिहा कोई शब्द नहीं है जित्थों कोई डेरेदार जां उपदेशक कैसे खास बाणी नू मूल मंतर अथवा मंतर अथवा माला मंतर सिद कर सकदा होए अजहे बचन केवल ब्रामनी विद्यानाळ ही सबांद राख दे हन अते लोकांदे मनावेच मंतरान यां कथित करा मातांदा परम पौण लई ही अजहे उपराले कीते होए हन मान अनांद मंतर गुर दिया तरिशन भुजी मान नहचल थिया पन्ना 387 अर्थ हे पाई जेसम नूख नू गुरू ने उपदेश दिता उसदे मानवेच सदा अनांद बणिया रहींदा है उसदे अंदरो माया तरिशना दी आग बुज जान्दी है उसदा मन माया दे हल्या दे टाकरे दे डोलनों हाट जान्दा है साथगुर मंतर दियो हर नाम ए आसर पूर्ण पैकाम पन्ना 396 अर्थ जेसम लोख नू साथगुरू ने नाम जपन दा उदेश दे दिता इस नाम मंतर दे आसरे उसदे सारे मनोर्थ पूरे हो गए गोर मंतर हीनस जो प्राणी तिरगंत जन्म परिष्टना कूकरा शूकरे गर्द पै काकै सारपने तोल खला पन्ना 1315 अर्थ जेडा मनुख साथगुरू दे उपदेश्तों सखना है उस पैड़ी बोदवाले दा जीवन फिटकार जोग है उ मूर्ख कुते सूर खोते का नाम राम नामंग ते आनंग सरबत्तर पूर्णा ग्यानंग साम दोख सुखंग जोग्त निर्मल नर्वैर्ण पन्ना 1370 गुरू दे मंतर गुरू दा उपदेश गुरू दी सिख्या गुरू दे बचना उनसार जीवन टाल लैन वे चेही सारिया करामाती शकत या हनुरू दा मंतर उपदेश दीख्या सिख्या अथवा सात्गुरां दे बचना केवल सुन लैन दा कोई लाब नहीं गुरू दी सिख्या ते तुरंते ही गुरू बचना दा फाड है उपड के हो जया है आओ हाजरा हजूर सात्गुरां तो पुछ के हिर्द्या विच द्रिड कर लि गुर्के बचन शूनरसन वखानी गुर किर्पा ते अमृत मेरी बानी गुर्के बचन मिटिया मेरा आप गुर्की दया ते मेरा वड़ परताप गुर्के बचन मिटिया मेरा पर्म गुर्के बचन पेख्यो सब ब्रह्म गुर्के बचन कीनु राज जोग गुर्के सांग तरिया सब लोग गुर के बचन मेरे कार जिसे द, गुर के बचन पाया नो निद, जेन जेन कीनी मेरे गुर की आसा, तिसकी कटिया जाम की फासा, गुर के बचन जागिया मेरा करम, नानक गुर पेटिया पार ब्रम, पन्ना दो सो उन ताली अपने मन्दियां मतां अते सियानपां ते आके गुरु उपदेश हिर्देविच वसाल एन नाल उच्चे पागां वाले बनीदा है सादु की मन ओट गव उक्त सियानप ते आग गुर दीखिया जहें मन बसे नानक मस्तक पाग पन्ना 260 पूरे गुर की पूरी दीखिया जेस मन बसे तेस साच परीखिया पन्ना 293 पूर्ण गुरु दी सिखिया हर पक्खों पूर्ण उंदिये गुरु दी सिखिया मन बिच वसाके ओस उंसार जीवन टालें नाड प्रभु दी पशान आजन्दी है अते परमात्मा नाड प्यार बन जन्द है गुरु दी सिख्या त्यान नड सुनके ओसु उनसार अपनी जीवन जुगत बना लें नड हॉमें दा नाशुन दा है अते गुणा दा खजाना प्रभू हिर देविच आवस दा है इमान गुर की सेख सुन हर पामें गुणी नदान हर सुख दाता मनवस है हॉमें जाये गुम पन्ना 511 जापनार कार्ज सिद कर सकन दे परमिच फसया मनोख इस गुरु फरमानु समझन दी लोड मुका चुका हुन्दा है पौडी सातगुर विटों वारिया जेत मिड़ें खसम समालिया जिन कर उपदेश ग्यान अंजन दिया इनी नेतरी जगत निहालिया खसम छोड दूजे ल कर किर्पा पार उतारिया पन्ना चार सो सतर अर्थ मैं अपने सतगुरुतों सदके हां जेसनों मिलके मैं प्रभुनु जाद करदा हां अते जेसने आपनी सिख्या दे के मनों ग्यान दा सुर्मा दे दिता है जेस दी बरकत नाल मैं इनना अक्षा नाल संसार दी असलियत के जो मनुख मालकनू विसार के किसे होर विच चेत जोड रहे हन वो इस संसार सागर विच डोब गए हन मिरे सद्गुरू ने महर करके मैंनू इस संसार समुंदर विचों पार कर दिता है जेस मनुख दे हिर दे विच प्रबू दी जाद ठीकी रहीं दी है उस्ते किसे परकार दा जादू टूना असर नहीं कर सकदा राम नाम जो जान जपै आंधन सद जागै तंत मंत नह जो है तित चाख ना लागै रहाओ पन्ना अट सो सतारा अर्थ जेडा मनुख परमातमा दा नाम जापदा रहींदा है ओ हर विले विकारा वलों सुचेत रहींदा है कोई जादू टूना ओसोते असर नहीं कर सकदा कोई पैडी नजर ओसनू नहीं लग सकदी रहाओ पाव प्रबुदा नाम ही सारे मंतरां दा मंतर है संत जना हर मंतर देडाया हर साजन वासगत टीने राम आपनड मन आगे तरया सर्बस ठाकुर दीने राम कर आपनी दासी मिटी उदासी हर मंदर थित पाई आनद बनोद सिम्रो प्रब साचा विच्छड कबू नह जाई सावड पागण सदा सुहागण राम नाम गुण चीने कोहो नानक रमे रंग राते प्रेम महा रास पीने पन्ना सात सो ब्यासी किताब विपर्न की रीततों साच दा मार्ग पाग दूजा शेमे कांड दा दूजा पाग लेखक गुरबक सिंग काड़ा अफगाना अवाज गुर्जंड सिंग रूप वाली वाहिकुर जी का खालसा वाहिकुर जी की फते